हाँ जी, कैसे हो आप सब? पता है ये शाम का टाइम था, करीबन करीबन आई थिंक चार पाँच बज रहे होंगे और मैंने ना टीवी चला लिया था और ना मतलब मैं उसमें ना सॉन्ग्स वगैरह देख रही थी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये कौन सा वाला सॉन्ग है जो मैं देख रही हूँ, क्योंकि मुझे लगता है आपको पता है, पता चल ही गया होगा। तो यहाँ पर पता है क्या, मैं एक्सरसाइज कर रही थी और विहान जीती कर रहा था, बोल रहा था कि मतलब मतलब मेरा पैर खींचने लग रहा था बार बार, मतलब कि मेरे को भी बैठा लो। तो फिर मैंने उसको अपनी गोदी में लेके थोड़ी सी साइकिलिंग कर रही थी। तो ना साइकिल का ना घर पे होने का ये सुख तो होता है कि ना मतलब अब आप ना पता है क्या होता है, देखो कमरे में बैठे होते हो तो ना वैसे ही हम बेड पे लेटे रहते हैं, पर आ, मेरे सामने नज़रों के सामने साइकिल दिखती है ना कमरे में, तो ऐसा मन में आ जाता है कि यार कुछ नहीं होता, टीवी देखते देखते पाँच दस मिनट कर लेते हैं ना, चल थोड़ा मतलब मनोरंजन के लिए ही, मतलब होता नहीं ऐसा टाइम पास के लिए ही हम थोड़े से पाँव घुमा लेते हैं साइकिल पे, तो इससे थोड़ा तो बेनिफिट होता है आपका ना, थोड़ा शरीर ठीक रहता है। तो यहाँ पे ना मैंने काफ़ी देर हो गई थी एक्सरसाइज करते हुए, करीबन 20-25 मिनट हो गए थे। तो वैसे ही टीवी चला रखा था और मेरे को ना मेरा बाबू वैसे भी मेरे को करने नहीं दे रहा था इतनी एक्सरसाइज, तो मैं आराम से रिमोट में ना अपना टीवी देखने लग गई। मैंने कहा चलो अपने थोड़ा गाने वाने देखते हैं, तो ये सॉन्ग चल रहा था और मैं अपने बाबू को प्यार कर रही थी, पर ना बाबू मान नहीं रहा था, तो मेरा थोड़ा सा ना इसके साथ मस्ती करने का मन कर रहा था। मुझे लगा चलो इसको थोड़ा सा प्यार करते हैं। वैसे ना ये बात तो है ना, कहते हैं ना मायके और ससुराल में फ़र्क तो होता है। जैसे मायके में ना, जैसे मान लो हमारी तबीयत भी ख़राब होती है तो हम थोड़ा आराम कर लेते हैं, या फिर मतलब वैसे भी थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं, तो ना मतलब अंदर से ऐसी फीलिंग नहीं आती ना कि यार मतलब ना गिल्ट फील नहीं होता। लेकिन ना थोड़ा ससुराल में तो ऐसा होता है ना कि अगर हम आ, मतलब ज़्यादा टाइम ज़्यादा घंटे के लिए आराम करते हैं तो मतलब खुद से ही मन में आ जाता है ना कि ना यार मतलब काम पे लग जाते हैं, या फिर मतलब खुद की मतलब होता है कुछ तो फ़र्क होता है। तो यहाँ पे मैं अपने बाबू को ना प्यार कर रही थी। आप भी सोच रहे होंगे कि मैं इस बारे में इस तरीके की बातें क्यों कर रही हूँ, तो वैसे ही मैं सोच रही थी, मतलब अपनी लाइफ को ना मतलब कंपेयर कर रही थी। मैं सोच रही थी कि जब मैं ससुराल में रहती थी तब मैं इतना काम करती थी और अब तो मैं उसका तीस परसेंट काम भी नहीं करती हूँ, मैं काफ़ी कम काम करती हूँ पहले के कंपैरिजन में, तो फ़र्क पड़ जाता है।
आ जाओ बेटा, चलो। रो रो के तो साथ लगा मेरे, अब चलो अपनी कुर्सी पे बैठ जाना, मैं इतने खरीदारी कर लेती हूँ।
चलो बच्चे सीढ़ी पे पैर रखो। बहुत रो रहा था। पापा जी को आना पड़ा देखो साथ में। मैं कहा चलो इसको ले ही चलते हैं। चुप ही नहीं हुआ। अब चुप है। इसको पता है रोता है तो इसका काम बन जाता है। चल अब घूम ले। अब मुझे चीज़ी लेने दे। तेरे लिए चीज़ी लेनी है ना। <laughs> बाबू
बैठ जा।
बैठ जाओ अपनी चेयर पे। विहान बैठ जाओ। आपकी फेवरेट कुर्सी है ना इस पे बैठे रहो उतने। हम्म ठीक है बच्चे बैठ गया अपना आराम से। तो चलिए मैं एक तो ना आटे की ये कर दीजिए छोटी वाली थैली दे दीजिए।
ये?
हाँ ये कितने किलो की है?
ये तो पाँच किलो वाली है।
हाँ ये पाँच वाली दे दीजिए। एक पाँच किलो की थैली। बाकी अभी मैं देखती हूँ थोड़ा घूमती हूँ मुझे क्या क्या लेना है। थोड़ी दालें वाले देखनी है मुझे लेकिन मैं ना छोटा वाला पैकेट लूँगी। एक पैकेट लोबिया तो ले लेते हैं अच्छा होता है। मैं यहाँ रखे जा रही हूँ। दाल ना मेरे को कम में चाहिए थोड़ी। और पीली दाल। हाँ ये जैसे ये साइज़ सही है, जैसे लगे हाथों बन गया, उसके बाद दूसरा देख लेते हैं। राजमा मुझे श्योर नहीं हूँ, शायद है नहीं है घर पे, अभी याद नहीं आ रहा मुझे। चावल तो रखे हुए हैं। आई थिंक ये राजमा ले लेते हैं, ये तो पक्का मैं लाती भी नहीं हूँ घर पे, तो ये तो नहीं मिलने वाली। चने की दाल तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, <laughs> मैं नहीं लेने वाली हूँ। ये कौन सी दाल है? ये ले लेते हैं एक, थोड़ी थोड़ी दालें लेनी है। हाँ ना ना ना, ये तो बिल्कुल भी नहीं। चने छोले नहीं लूँगी मैं, ये ले लेते हैं। काले चने आई थिंक नहीं है घर में, काले चने ले लेते हैं। इसके अलावा क्या ले क्या ले दालों में, पहले काम करते हैं हम, यही दो दालें खाते हैं, यही चीज़ें खाते हैं, उसके बाद और लेंगे हम दालों में ना। के अलावा मैंने देखिए क्या क्या ले लिया है। मैंने मेथी दाना लिया है और तेज पत्ता लिया है, बड़ी इलायची भी है इसमें, और ये क्या बोलते हैं इसको, काली मिर्च, हाँ काली मिर्च, ये सब भी लिए है मैंने, थोड़े खड़े मसाले ले लिए हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पर ले रही हूँ सोयाबीन ग्रैनुअल्स, ये मतलब सोयाबीन का चूरा है क्रश किया हुआ। इसको ना जैसे हम पानी वगैरह की कोई तरी वाली सब्जी बनाएंगे तो उसमें डाला करेंगे, तो मुझे अच्छा लग रहा है, प्रोटीन का गुड सोर्स है। इसके अलावा देखिए मैं क्या ले रही हूँ, माचिस की एक डिब्बा लिया है मैंने। इसकी ज़रूरत कई बार लाइटर वाइटर ख़राब हो जाता है या फिर मंदिर में भी ज़रूरत पड़ती है, तो एक ये लिया है मैंने, यहाँ पर लगाए जा रही हूँ। बाबू बड़े आराम से बैठा है। बाबू एक ये च्यवनप्राश दे दीजिए, छोटी वाली, छोटे वाली दे दीजिए।
छोटी बड़ी।
हाँ ये वाला साइज़ ठीक है, इससे भी छोटा है ना ये वाला, ये दे दीजिए, मैं ट्राई कर लूँगी, ये वाला देना। हाँ फिर बाद में ले जाऊँगी बड़ा, ये ठीक है साइज़। हम्म, ये वाला दे दीजिए, छोटा है ना साइज़, ये ठीक है।
एक्चुअली मैं ससुराल मायके का ये बात इसलिए कर रही थी क्योंकि ना अभी कुछ टाइम से ना मतलब मेरा घर का काम चल रहा था, शिफ्टिंग का, उन कामों में काफ़ी बिज़ी थी और ना मैंने काफ़ी उस टाइम शॉपिंग भी करी है, आपने भी देखा है। पर अब मुझे ना अपनी सेविंग पे ध्यान देना है और मैं भी पता थोड़ी सी ना अब शॉपिंग से बोर सी होने लग गई हूँ। मुझे भी खुद को ऐसे लगने लग गया है कि बहुत हो गया, मतलब कितने सारे ब्लॉग्स मेरे आ चुके हैं ना शॉपिंग शॉपिंग शॉपिंग। अब शॉपिंग ना करके ना हम घर के काम करा करूँगी मैं, मीन्स जैसे घर को संवारना, अच्छे से रखना, घर पे जैसे खाना बनाना, कुकिंग की वीडियोस मतलब, और घर पे जैसे कपड़े धोना, मतलब मैं घर के काम काज अच्छे से करना चाहती हूँ। मैं भी चाहती हूँ कि अगर मेरे अंदर कोई कमी है, अगर मेरे को ज़्यादा अच्छे से नहीं आता कुछ बनाना, तो मैं ना मतलब आगे धीरे धीरे ना जैसे खाने पीने के ब्लॉग्स लाया करूँगी, अच्छी अच्छी डिशेस खुद भी सीखूँगी और आपके साथ शेयर करूँगी, तो मेरी मेरे को कुछ सीखने को भी मिलेगा ना, तो वो मेरे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैं यही बात सोच रही थी कि ना पहले तो आप ये डेकोरेशन देख लीजिए, दिवाली के टाइम लड़ियाँ लगाई थी, मैं दिखाना ही आपको भूल गई थी, मेरे वाले घर में लगाई थी।
पता है एक्चुअली बात क्या है, जो विहान का घर है ना, मतलब वो छोटे वाला जो घर है, मैं उसको बहुत ही सुंदर सजाना चाहती हूँ। मेरी अंदर से दिल से इच्छा है कि ना कोई उस घर को देखे ना तो मतलब आ, मतलब उस, उसके मुंह से ही निकले कि नहीं वाओ वाओ बहुत अच्छा है। तो मतलब मुझे कभी शौक़ नहीं रहा, मुझे इतना ज़्यादा कभी शौक़ इस चीज़ का नहीं था, कभी शुरू से ही इतना नहीं था कि घर को इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा सजा के रखना है, डेकोरेट करना है। पर पता नहीं क्यों इस घर के लिए ना खुद अंदर दिल से आ रहा है कि मैं इस घर में मतलब ऐसा बनाऊं कि ना कोई देखे तो उसको ऐसा लगे कि हाँ भाई कुछ है, कुछ बढ़िया बनाया है। मैं मतलब ये नहीं कहती कि मेरा घर बहुत महंगा है या बहुत मतलब ऐसा है, लेकिन बस छोटा सा ही है। आ, मेरे ख्याल से ये टोटली चालीस गज का पड़ता होगा, आगे पीछे का मिला के चालीस गज का ही होगा, ज़्यादा बहुत इतना बड़ा भी नहीं है। पर लेकिन फिर भी ना अंदर से ना एक होती है, मतलब एक खुद से अंदर से जब आता है, जब मैंने कम पता नहीं पता है मैंने ना ऐसी थोड़ा थोड़ा वैसे ही शौक में, शौकिया अंदाज में ऐसे ही शुरू कर दिया था कि कभी मतलब मैं कोई घड़ी ले आती थी, कभी कोई पेंटिंग ले आती थी, ये सोच के कि हाँ चलो अच्छा लगेगा, घर सुंदर लगेगा। लेकिन अब ना वो चीज़ ना मतलब मेरे को अंदर से आदत सी बन गई है, पता नहीं क्यों मेरे को ना मैं पूरा टाइम ना घर को ऐसे देखती रहती हूँ कि कहीं ये चीज़ घर में ना बिखरी ना हो, कोई बिखरी हुई चीज़ होती है उसको मैं समेटने लग जाती हूँ।
मेरे में पहले नहीं थी ये चीज़, पर पता नहीं क्यों अब धीरे धीरे अपने आप कुदरती आने लग रही है। जैसे अब मैं कभी, अभी पता है सुबह उठती हूँ ना उस घर में, अभी मैं जाऊँगी, यहाँ इसलिए आई थी क्योंकि विहान रोने लग गया था, उसका थोड़ा घुमाने के लिए लेकर आई थी। तो ना मेरे को ना सुबह उठती ऐसे मन करता है कि उस घर को ना पूरा अच्छे से टिप टॉप रखूँ। कभी कोई चीज़ भी देखती हूँ तो ऐसा लगता है कुछ होम डेकोरेशन की कोई चीज़ हो, कोई सुंदर सी वो ले आऊँ और सजाऊँ उसको। तो उस घर पे तो मेरा अभी भी बहुत मन करता है। मतलब मैं कह रही हूँ कि मुझे सेविंग तो आगे करनी है, लेकिन फिर भी मेरा बड़ा मन करता है कि ना अभी मुझे घर का और अच्छा लगाऊँ। मतलब अपनी पूरा हंड्रेड परसेंट देना है कि ये घर बहुत अच्छा सुंदर सजाना है। और इसके लिए तो मैं बहुत मेहनत करने वाली हूँ। अब जस्ट जब भी खाली बैठी होती हूँ ना मैं इसी काम में लग जाती हूँ। जैसे कभी कोई अलमारी खोल के बैठ गई, उसको सेट कर दिया, ढंग से अच्छे से लगा दिए, कपड़े लगा दिए, या फिर और जैसे डस्टिंग कर दी थोड़ी सी या थोड़ा सा इस चीज़ को सजा लिया मतलब इस तरीके से थोड़ा छोटा छोटा काम करती भी रहती हूँ ना तो इससे मेरा टाइम भी पास अच्छा हो जाता है और सफाई की सफाई हो जाती है और घर भी सुंदर लगता है। तो अच्छा लगता है इस तरीके से घर का काम। और अब मैं आने वाली आप मेरी वीडियोस में यही चीज़ें ज़्यादा देखने वाले हो। मीन्स मुझे घर का काम नई नई डिशेज़ बनानी है, कुकिंग सीखनी है और अच्छे से सीखनी है, बेटर करनी है अपनी और अपने घर को बिल्कुल बहुत सुंदर बनाना है, हम बहुत सुंदर बनाऊंगी, मैं बहुत डेकोरेट करूँगी, उस घर को सजाऊंगी पूरा। तो चलिए आई होप सो आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बताइएगा और क्या क्या कर सकते हैं, मैं करूँगी। ठीक है जी, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।